नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज का टॉपिक है जयपुर शैली। बहुत ही महत्वपूर्ण शैली है, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा। और दोस्तों, अगर आप लोगों को कहीं पर कोई कंफ्यूजन होता है, किसी पॉइंट में कोई भी समस्या आती है, तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं। अब एक चीज़ यहाँ पर आप समझिए, राजस्थानी चित्रकला की जो फर्स्ट वीडियो है, अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिएगा। वहाँ पर आपको बताया गया था कि rajasthani shaili को हम चार भागों में डिवाइड करके पढ़ते हैं, मेवाड़, मारवाड़, हड़ौती और ढूंढार। और इन चारों भागों के अंतर्गत कुछ उपशैलियाँ भी थी। तो इनमें से जो ऊपर के तीन भाग हैं, मेवाड़, मारवाड़, हड़ौती, इन तीन शैलियों को हम कंप्लीट कर चुके हैं। और आपकी जो लास्ट बचती है ढूंढार शैली, इसको हम आज पढ़ने वाले हैं। तो ढूंढार शैली के अंतर्गत आपको वहाँ पर कुछ उपशैलियाँ बताई गई थी, जिसमें जयपुर शैली भी शामिल थी। चूँकि आपके सिलेबस में ढूंढार चित्रकला से केवल जयपुर शैली ही दी हुई है, इसीलिए हम आज की क्लास में आपको जयपुर शैली के बारे में विस्तार से सभी पॉइंट्स बताएंगे। और दोस्तों, ढूंढार चित्रकला की सबसे महत्वपूर्ण शैली जो है वो जयपुर शैली है, इसीलिए हम जयपुर शैली को ढूंढार शैली के नाम से भी जानते हैं। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई कि अगर पेपर में पूछा जाए कि ढूंढार शैली की विशेषताएं लिखिए या फिर ढूंढार शैली से संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा तो आपको जयपुर शैली ही लिखनी होगी। क्लियर हुआ इतना? अब चलिए इसे पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसके नामकरण के बारे में। ढूंढार चित्रकला शैली में जयपुर शैली, अलवर शैली, शेखावटी एवं उनियारा आदि का विस्तृत रूप से अध्ययन करते हैं। यानी अभी आपको मैंने बताया था कि ढूंढार चित्रकला के अंतर्गत कुछ उपशैलियाँ आती हैं, तो वही यहाँ पर दी हुई हैं, जयपुर, अलवर, शेखावटी, उनियारा। और आपके सिलेबस में जयपुर शैली है तो इसीलिए हम जयपुर शैली को पढ़ रहे हैं। यह क्षेत्र ढूंढ नदी के किनारे बसा था, अतः यहाँ की चित्रशैली को ढूंढार शैली कहा गया। कछवाहा राजपूत के शासनकाल में फलने फूलने से इसे कछवाहा चित्रकला भी कहा गया। यानी जिस क्षेत्र में ढूंढार शैली चली थी, यहाँ पर ढूंढ नदी थी, मतलब आस पड़ोस में कहीं पर ढूंढ नदी थी, तो ढूंढ नदी के किनारे बसा होने के कारण जो इस क्षेत्र में चलने वाली शैली थी उसे ढूंढार शैली कहा गया। और इस क्षेत्र पे जो राजपूत राजा थे वो कछवाहा वंश के थे, तो उन्हीं के शासनकाल में ये शैली फली फूली, इसीलिए इसको कछवाहा शैली के नाम से भी जानते हैं, कछवाहा शैली या फिर कछवाहा चित्रकला।
और सवाई जयसिंह से पूर्व आमेर में चित्र रचना होने के कारण इसे Amer shaili के नाम से भी जाना जाता है। यानी जो राजा सवाई जयसिंह हैं, इनसे पहले ये शैली जो है जयपुर शैली, इसके चित्र कहाँ पर बने? आमेर में, तो इसीलिए हम इसके Amer shaili के नाम से भी जानते हैं। अतः ढूंढाड़, कछवाहा, आमेर व जयपुर चित्र शैलियाँ एक ही चित्र परंपरा के विभिन्न घाट हैं, मतलब एक ही शैली के ये विभिन्न नाम हैं। अब समझिए इसका ऐतिहासिक वृत्त। तो इस, इसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे कि जो जयपुर के कौन-कौन से राजा हुए, किन्होंने जो ये शैली आपकी है जयपुर शैली, इसके अंतर्गत क्या काम करवाया है और यहाँ पर कौन-कौन से चित्रकार हुए, उन्होंने किस प्रकार के चित्रों का निर्माण किया है, तो सारी चीज़ें हम विस्तार से समझेंगे। तो महाराजा सवाई जयसिंह प्रथम, जिनका समय दिया हुआ है 1699 से 1743, इनका काल कला की प्रगति की दृष्टि से कई अर्थों में महत्वपूर्ण रहा। इन्होंने बड़े वैज्ञानिक और नियमबद्ध तरीके से सन 1727 में जयपुर नगर को बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया। यानी कि 1727 में जयपुर नगर किसने बसाया था? महाराजा सवाई जयसिंह प्रथम ने। ध्यान रखिएगा कि जयपुर नगर को किसने बसाया था? महाराजा सवाई जयसिंह प्रथम ने 1727 में। और अपने नाम से ही इन्होंने जो नगर बसाया उसे जयपुर नाम दे दिया। इनका नाम जयसिंह था, तो जो इन्होंने नगर बसाया उसे जयपुर नाम दे दिया। महान गणितज्ञ, ज्योतिष तथा नक्षत्र शास्त्री होने के कारण उन्होंने एक वेधशाला का निर्माण कराया। वेधशाला क्या होती है? जहाँ पर नक्षत्रों की गणना की जाती है। तो इन्होंने वेधशाला का निर्माण भी करवाया था। और इसके अतिरिक्त चंद्रमहल, जयनिवास तथा सिसोदिया रानी का महल इत्यादि भव्य इमारतें यहाँ पर बनवाई, यानी कहाँ पर? जयपुर में। तो ध्यान रखिएगा, चंद्रमहल, जयनिवास और सिसोदिया रानी का महल, ये सभी इमारतें किसने बनवाई थी? राजा जयसिंह प्रथम ने। और यही नहीं, सवाई जयसिंह ने अपने राज चिन्हों, रोजमर्रा की वस्तुएं यानी डेली इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ें, कला का खजाना सा और साज सामान आदि को सुव्यवस्थित ढंग से संचालित करने के लिए 36 कारखानों की स्थापना भी करवाई, जिनमें से एक जो कारखाना है वो सूरत कारखाना है। यहाँ चित्रकार चित्रों का निर्माण करते थे, यानी जो सूरत खाना है यहाँ पर जो चित्रकार हैं वो चित्रों का निर्माण करते थे। इसी समय में रसिक प्रिया, कवि प्रिया, गीत गोविंद, बारहमासा और रागमाला इत्यादि चित्रों का निर्माण हुआ। यहाँ पर जो हाईलाइट किए हुए पॉइंट लिखे हुए हैं इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और ये सभी चित्र मुगलिया प्रभाव लिए हुए थे, यानी इनके समय में जो चित्र बनाए गए उन पर Mughal शैली का बहुत अधिक प्रभाव था।
इस समय के दरबारी चित्रकार मोहम्मद शाह व साहिब राम थे। तो यहाँ पर जो भी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं एक एक करके बहुत अच्छे से समझिएगा, वरना फिर आप लास्ट में आकर कंफ्यूज हो जाएंगे कि किसके समय में क्या काम करवाया गया है। तो ये राजा महत्वपूर्ण रहेंगे क्योंकि इन्होंने ही जयपुर नगर की स्थापना की थी। आप समझिए आगे। और एक चीज़ यहाँ पर आप और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हम सभी राजाओं के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर केवल उन्हीं राजाओं को हम पढ़ेंगे जिन्होंने कला में कुछ काम करवाया है, बाकी से हमें कोई मतलब नहीं है। अब आगे समझिए, सवाई जयसिंह के बाद उनके पुत्र महाराजा सवाई ईश्वरी सिंह राजा बने, जिनका समय है 1743 से 1750। अब ये क्या करवाते हैं, इस समय चित्र सृजन का केंद्र आमेर से हटकर जयपुर आ गया। पहले चित्र आमेर में बनते थे, अभी आपको बताया गया है, तभी इसको हम Amer shaili भी कहते हैं। तो जो राजा ईश्वरी सिंह हैं, इनके समय में क्या होता है, आमेर से जो चित्र रचना हटकर कहाँ पर होने लगी, जयपुर में। इन्होंने ईशर लाट और सिटी पैलेस का निर्माण करवाया। ये सभी इमारतें हैं, ईशर लाट, सिटी पैलेस और अभी ऊपर आपने पढ़ी, ये सभी क्या हैं, इमारतें हैं। यही नहीं, सभी प्रकार के कला कौशल को उन्नत किया, मतलब जो भी कला, कल, मतलब कला शैलियाँ थीं, जो भी कला में काम हो रहा था, उन्होंने इसको बढ़ावा दिया। किसने? ईश्वरी प्रसाद ने। उनकी रुचियों में हाथी की सवारी करना, हाथियों की लड़ाई देखना प्रमुख था। यानी जो राजा ईश्वरी सिंह हैं, इनको हाथी की सवारी करना, हाथियों की लड़ाई देखना, ये सभी चीज़ें पसंद थी। और संग्रहालयों में प्राप्त चित्रों में ईश्वरी सिंह को सवारी करते हुए अंकुश से हाँकते दर्शाया गया है। यानी राजा को ये सब चीज़ें पसंद थी, तो उनकी पसंद के अनुसार इनके समय में उस प्रकार के चित्र भी बनाए गए हैं। ये चित्र काल्पनिक ना होकर उन घटनाओं के आधार पर बने हैं जिन्हें चित्रकारों ने अपनी आंखों से देखकर अंकित किया है। यानी जो भी चित्र यहाँ पर बनाए गए हैं, जैसे राजा हाथी की सवारी कर रहे हैं, तो ये जो चित्र हैं ये काल्पनिक नहीं है, चित्रकारों ने स्वयं ये चीज़ें देखी थी और उन्हीं का अंकन किया था, वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। जानवरों का दुख, भय, उल्लास आदि भावनाओं का सफल चित्रांकन यहाँ पर हुआ है। साहिब राम व लाल चितेरा इस समय के प्रमुख चित्रकारों में से एक थे। यानी ईश्वरी, जो राजा ईश्वरी सिंह हैं, इनके समय में साहिब राम हो गया, लाल चितेरा हो गया, ये कुछ महत्वपूर्ण चित्रकार हैं, ध्यान रखिएगा, जिन्होंने उपरोक्त चित्रों का सफलतापूर्व सफलतापूर्वक चित्रांकन किया है। यानी जो आपको अभी ऊपर चित्र बताए गए हैं, इन सब का चित्रांकन साहिब राम और लाल चितेरे ने किया है। अब समझिए अगले राजा आते हैं महाराजा सवाई माधो सिंह प्रथम। इनका समय दिया हुआ है 1750 से 1767 ईस्वी।
इनके समय कलाकारों ने चित्रण के स्थान पर रंगों को ना भरकर मोती, लाख तथा लकड़ी की मड़ियाँ इत्यादि को चिपकाकर मणिकुट्टिम प्रवृत्ति को बढ़ावा दिया। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट दिया हुआ है, राजा माधो सिंह के समय में जो चित्र हैं उनमें मणिकुट्टिम तकनीक का प्रयोग किया गया है। मणिकुट्टिम तकनीक मतलब होती है उसमें जो चित्रों में जैसे मोती हो मोती हो गया, लाख हो गई, लकड़ी की बहुत सारी जो मड़ियाँ हो गई वो बनाकर चित्रों के ऊपर चिपका देते थे, यानी ये उभार वाला थोड़ा काम हो गया। तो ये सब राजा माधो सिंह के समय में हुआ है। और आप गूगल पर डाल के देख लीजिएगा कि मणिकुट्टिम तकनीक क्या होती है, आप समझ जाएंगे। साहिब राम चित्रकार वृद्ध होने पर भी जो राजा ईश्वरी सिंह हैं इनके कनिष्ठ भ्राता यानी छोटे भाई सवाई माधो सिंह प्रथम के समय में भी बड़े आकार के चित्र बनाता रहा। यानी जो चित्रकार साहिब राम हैं ये माधो सिंह के समय में भी कार्य किया है और इससे पहले ईश्वरी सिंह के समय में भी चित्र बनाया है। अभी आपने पढ़ा, जिनमें प्रमुख रूप से सवाई माधो सिंह को ही विभिन्न मुद्राओं में चित्रित किया गया है। जैसे कि दरबार में जनानी मजलिस, जनानी मजलिस यानी कि जहाँ पर जो रानियाँ वगैरह हैं उनकी जो सभा लगती है, सभा आप कह सकते हैं, मजलिस का मतलब होता है एक प्रकार से सभा, ठीक है, जहाँ पर सभी लोग बैठे होते हैं। तो जनानी मजलिस यानी जहाँ पर औरतें वगैरह बैठती हैं, औरतों की जो सभा होती है उसमें जो राजा माधो सिंह हैं उनको बैठे हुए दिखाया गया है। और शिकार यानी इनको शिकार करते हुए, घुड़सवारी करते हुए, हाथियों की लड़ाई देखते हुए और उत्सव व त्योहारों में सम्मिलित होते आदि। तो यहाँ पर जो राजा माधो सिंह हैं इनको अलग-अलग तरीकों से दिखाया गया है, जैसे कि शिकार करते हुए, घुड़सवारी करते हुए, हाथियों की लड़ाई देखते हुए, विभिन्न उत्सवों में शामिल होते हुए। अन्य चित्रकारों में रामजी दास व गोविंद भी, गोविंदा भी प्रमुख थे। सवाई माधो सिंह को विभिन्न वेशभूषाओं में चित्रित किया, यानी कि जो यहाँ पर चित्रकार दिया है साहिब राम, इसने तो राजा को विभिन्न रूपों में दिखाया ही है, इसके साथ जो रामजी दास हैं, गोविंदा है, इसने भी माधो सिंह को अलग-अलग तरीके से चित्रित किया है। लाल चितेरा भी राजकीय खेलों के दृश्यों को चित्रित करने में रुचिशील रहा, यानी जो लाल चितेरा है इसने राजकीय खेलों के दृश्यों को विशेष रूप से बनाया है। इस प्रकार परिष्कृत जयपुरी चित्रों का निर्माण प्रारंभ हो गया, यानी कि जो जयपुर शैली है वो धीरे-धीरे अब खुद निखर के आने लगी। इससे पहले यहाँ पर Mughal शैली का बहुत अधिक प्रभाव था, लेकिन धीरे-धीरे जो जयपुर शैली है वो अपना स्वरूप दिखाने लगती है, खुद निखर के आने लगती है।
सवाई प्रताप सिंह, इनका समय है सत्रह सौ उन्यासी से अठारह सौ तीन ईस्वी। इन्होंने जयपुर कलम के जीवन में एक नया पृष्ठ जोड़ा। पुष्टि मार्ग होने के कारण कृष्ण भक्ति में विशेष अनुराग था, यानी कि ये कृष्ण के भक्त थे और ये स्वयं ब्रजनिधि उपनाम से कविताएं करते थे। ध्यान रखिएगा, सवाई प्रताप सिंह ये ब्रजनिधि उपनाम से कविताएं भी करते थे और कृष्ण भक्त थे। अतः वल्लभी परंपरानुगत कवि, चित्रकार और भक्त होने के कारण दरबार में कवि और चित्रकारों का जमघट रहता था। इनके समय में बहुत सारे चित्रकार थे। इन्होंने जगत प्रसिद्ध हवा महल का निर्माण करवाया था। हवा महल आपने खूब पढ़ा होगा। इसका निर्माण किसने करवाया था? सवाई प्रताप सिंह ने। कलात्मक रीति से दरवाजे, इन्होंने दरवाजे भी बनवाए हैं जिसपे बहुत अलंकरण होता था। दरवाजों सहित प्रीतम निवास और चंद्र महल, चंद्र महल पांच मंजिला इन्होंने करवा दिया और दीवाने आम का भी निर्माण करवाया। जय निवास बाग को गोविंद देव जी मंदिर में बदल दिया। जो जय निवास बाग था इसको इन्होंने गोविंद जी मंदिर में बदल दिया। तो इन्होंने अपने शासनकाल में बहुत कार्य करवाए और स्वयं ये ब्रजनिधि नाम से जो कविताएं करते थे, कृष्ण भक्त थे, तो ये थोड़ा महत्वपूर्ण रहेंगे क्योंकि इन्हीं के समय में जयपुर शैली का चरमोत्कर्ष होता है। आगे समझिए, यहाँ पर महाराजा सवाई प्रताप सिंह के समय में 50 से भी अधिक कलाकार सूरत खाने में चित्रों को बनाने के लिए नियुक्त किए गए। अभी आपने ऊपर पढ़ा कि इनके समय में चित्रकारों का जमघट लगा हुआ था, यानी बहुत सारे चित्रकार थे, तो 50 से भी अधिक चित्रकार इनके समय में कार्यरत थे, जिनमें सेवक राम, गोपाल, हुक्मा, चिमना, शालिग्राम, लक्ष्मण, सालग्राम, ये शालिग्राम और शालग्राम ये एक ही हैं, ठीक है। फैडुला, हीरा, मंगला, सीता, ये कुछ महिला कलाकार भी हैं। और साहिब राम, शिवदास, रामजी दास, श्यामला, हरिनारायण, गोविंद राम आदि कलाकार प्रमुख थे। तो यहाँ पर कुछ चित्रकार दिए हुए हैं जो इनके समय में कार्यरत थे, यानी चित्रों का निर्माण बनाए, चित्रों का निर्माण किए। जयपुर शैली की विशेषताओं के लिए साहिब राम कलाकार द्वारा बने चित्र राधा कृष्ण का नृत्य, महाराजा सवाई प्रताप सिंह का आदमकद व्यक्ति चित्र विशेष प्रसिद्ध है। तो इनके समय के कुछ चित्र हैं राधा कृष्ण का नृत्य, महाराजा सवाई प्रताप सिंह का आदमकद व्यक्ति चित्र, तो ये कुछ विशेष चित्र हैं। इसके अतिरिक्त चित्रकारों में रामायण, कृष्ण लीला, रागमाला, गीत गोविंद आदि ग्रंथों से संबंधित चित्र बने। तो कुछ ग्रंथों का भी यहाँ पर चित्रांकन किया गया है, जैसे कि रामायण हो गई, कृष्ण लीला, रामलीला, गीत गोविंद इत्यादि।
और स्वर्ण का ऊपर उठा हुआ काम, मोतियों की जड़ाई, असली जवाहरात को चित्रों में सजावट के लिए इस्तेमाल में लाना, इन्हीं के शासनकाल में चित्रकारों ने प्रारंभ किया। अब इस पॉइंट को आप समझिए। आपने कई सारे चित्र ऐसे देखे होंगे जिसमें स्टोन वगैरह लगे होते हैं, मोती वगैरह लगे होते हैं, जिनको आप छूकर भी देख सकते हैं, यानी रियल में ये सारी चीज़ें चित्र के ऊपर से लगी होती हैं। तो यहाँ पर जो राजा सवाई प्रताप सिंह हैं, इनके समय में भी चित्रों में इसी प्रकार का काम किया गया है। क्या लिखा हुआ है कि स्वर्ण का ऊपर उठा हुआ काम, स्वर्ण यानी कि सोना, तो सोने का उभारदार काम किया गया है। जहाँ पर सोने की चीज़ें दिखानी होती थी वहाँ पर ये लोग सीधे सोने का काम करते थे, यानी चित्रों में असली सोने का इस्तेमाल करते थे, मोतियों की जड़ाई करते थे, असली जवाहरात को चित्रों में सजावट के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है। अब अगले राजा आते हैं। इसी कला की मौलिकता महाराजा सवाई जगत सिंह तक चली, यानी कि जो प्रताप सिंह के समय में चित्र बनाए जा रहे थे, यही मौलिकता इसी प्रकार के चित्र महाराजा सवाई जगत सिंह के समय तक चलते हैं। उनके दरबार में पद्माकर जैसे प्रसिद्ध कवि भी हुए, जिन्होंने जगत विनोद की रचना की। जगत विनोद किसकी रचना है? पद्माकर की। गोवर्धन धारण, रास मंडल वाले संसार के प्रसिद्ध चित्र तत्कालीन शैली के प्रमुख उदाहरण हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण चित्र दिए हुए हैं, गोवर्धन धारण, रास मंडल, ठीक है। पुंडरीक जी की हवेली के भित्ति चित्र भी इसी समय बने हैं, यानी कि जो राजा सवाई जगत सिंह हैं इन्हीं के समय में गोवर्धन धारण, रास मंडल इत्यादि चित्र बनाए गए और पुंडरीक जी की हवेली में भी भित्ति चित्रण किया गया। यद्यपि साहिब राम जैसे अन्य कलाकार अपनी परंपरा बनाए रखने में प्रयत्नशील थे, किंतु विदेशी प्रभाव से जो विदेशी प्रभाव है वो प्रवेश कर चुका था। जयपुर शैली के प्राचीन चित्र परंपरा में जो प्राचीन चित्र पद्धति थी वो धीरे धीरे क्षीण होने लगी, उसका ह्रास होने लगा। फलस्वरूप कंपनी शैली का प्रभाव जयपुर शैली पर प्रविष्ट हो गया। यानी धीरे धीरे क्या होता है, जो कंपनी शैली है उसका प्रभाव जयपुर शैली पर आ जाता है और धीरे धीरे क्या होता है, जयपुर शैली समाप्त हो जाती है। महाराजा जयसिंह द्वितीय व महाराजा राम सिंह के समय में 1835 ईस्वी में प्राचीन पद्धति का ह्रास अपनी चरम सीमा पर पहुंच गया। यानी जैसे पहले चित्र बनाए जाते थे, जिस टेक्निक से पुराने चित्र बने हैं, वो टेक्निक यहाँ पर धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। चित्र अब नए तरीके से बनने लगे।
और उनके दरबारी कलाकार यथार्थवादी शैली फोटोग्राफिक ढंग में चित्र बनाने लगे, जो परंपरा से नितांत भिन्न थी, यानी पुरानी परंपरा से बिल्कुल भिन्न थी। अब चित्रकार अलग-अलग तरीके से चित्रों का निर्माण करने लगे और महाराजा सवाई राम सिंह ने कलाकारों की इस प्रवृत्ति को देखकर कला के विकास के लिए, ध्यान रखिएगा, Maharaja school of arts and craft की अठारह सौ सत्तावन में स्थापना की, जो आगे चलकर राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन में Maharaja school of arts and craft की स्थापना किसने की? महाराजा सवाई राम सिंह ने। और फिर यहाँ पर जो अगला पॉइंट दिया हुआ है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। महाराजा के आदेश से जयपुर के भवनों को गुलाबी आवरण दिया गया और तभी से जयपुर को गुलाबी नगर की संज्ञा दी जाने लगी। तो ध्यान रखिएगा इसे, महाराजा सवाई राम सिंह ने जयपुर के भवनों को गुलाबी रंग से पेंट करवा दिया था, इसीलिए जयपुर को गुलाबी शहर या फिर पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। महाराजा सवाई माधो सिंह द्वितीय के शासन तक चित्रकार पूर्ण रूप से यूरोपीय प्रभाव से लिप्त हो चुके थे, यानी चित्रकारों पर यूरोपीय प्रभाव आ चुका था। पाश्चात्य प्रभाव से आक्रांत जयपुर लघु चित्र शैली सन 1900 ईस्वी तक अपनी मौलिकता खो बैठी, यानी जयपुर में जो चित्र बनाए जा रहे थे इस पर पाश्चात्य शैली का या फिर यूरोपीय शैली का प्रभाव आ चुका था। तो महाराजा सवाई माधो सिंह द्वितीय के शासनकाल तक जो यूरोपीय शैली है उसका प्रभाव जयपुर शैली पर आ जाता है और यहीं से जयपुर शैली समाप्त हो जाती है। अब समझिए यहाँ के चित्रकार। तो चित्रकार आपको कुछ पहले भी बताए गए हैं और यहाँ पर भी कुछ प्रमुख चित्रकार दिए हुए हैं। तो लाल चितेरा, साहिब राम, फैडुला, शिवदास, मोहम्मद शाह और सेवक राम, हुक्मा, चिमना, शालिग्राम और गोपाल इत्यादि। अगला पॉइंट है जयपुर शैली के चित्र, यानी जयपुर शैली में कौन-कौन से चित्र बनाए गए हैं। तो कुछ चित्र अभी आपको ऊपर भी बताए गए थे, उन्हीं में से जो महत्वपूर्ण चित्र हैं वो यहाँ पर अलग से लिखे हुए हैं। तो पहला चित्र है रासमंडल, गोवर्धन धारण, राधा कृष्ण, महाराजा सवाई प्रताप सिंह का आदम कद व्यक्ति चित्र। आदम कद का मतलब होता है आदमी के कद के बराबर। फिर गोवर्धन पूजा, राम दरबार और मधुर बेला, कालिया दमन, लड़ते हुए हाथी, बंशी बजाते कृष्ण, मल्ल योद्धा और हाँ, तो ये यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण चित्र थे, इन्हें ध्यान रखिएगा। आगे आती हैं जयपुर शैली की विशेषताएं। तो चलिए समझते हैं विशेषताओं को। पहला पॉइंट है विषय, यानी जयपुर शैली में जो चित्र बनाए गए हैं उनके क्या विषय रहे हैं।
जयपुर चित्र शैली में व्यक्ति चित्रों को एक विशेष स्थान प्राप्त है, यानी यहाँ पर जो व्यक्ति चित्र हैं वो बहुत अधिक मात्रा में बनाए गए हैं। यहाँ के कलाकारों ने महाराजाओं के आदम कद चित्र बनाए हैं। आदम कद अभी आपको बताया गया है कि आदमी के कद के बराबर यहाँ पर चित्र बनाए गए हैं। साथ ही राजघरानों की स्त्रियों के भी व्यक्ति चित्र देखने को मिलते हैं, यानी राजघराने की जो स्त्रियां हैं, रानी वगैरह, उनके भी यहाँ पर व्यक्ति चित्र बनाए गए हैं। अन्य विषयों में दरबारी जीवन, कृष्ण लीलाएं, पौराणिक आख्यान यानी कि पुराणों से संबंधित कहानियों को चित्रित किया गया है और बारहमासा महीने के बारह महीनों का अंकन, राग रागिनी, बिहारी सतसई, रसिक प्रिया, नवरस, रामायण, महाभारत इत्यादि श्रृंखलाएं भी यहाँ पर चित्रित की गई हैं। लोक जीवन एवं दैनिक जीवन पर आधारित चित्रों को चित्रित किया गया है। दैनिक दिनचर्या को भी यहाँ पर बनाया गया है, यानी जो डेली का काम होता है। और पर्व त्योहारों में दीपावली, होली, राज महाराजाओं के जुलूस, राजा महाराजाओं के जुलूस भी दिखाए गए हैं और पशुओं की लड़ाई इत्यादि यहाँ के प्रमुख विषय हैं जिनको चित्रकारों ने चित्रित किया है। फिर आती हैं यहाँ की नारी आकृतियाँ, मतलब नारी आकृतियों को किस प्रकार से बनाया गया है। नारी आकृतियों को मध्यम काठी का बनाया गया है, यानी ना बहुत लंबी ना बहुत छोटी, जिसमें अंडा का चेहरा, ऊंचा ललाट, ललाट यानी कि मस्तक, आंखें कैसी हैं, मीनाकार, उठी हुई भौहें, अपेक्षाकृत बाहर निकली हुई नाक यानी नुकीली नाक बनी है, लंबे केश हैं, बाल लंबे हैं, लालिमा युक्त अधर यानी होंठ कैसे हैं, लाल हैं, मेहंदी रचे हाथ, हाथों में मेहंदी लगी हुई है और पैरों में आलता, आलता यानी कि रंग, पैरों में रंग लगा हुआ है और माथे पर बिंदी चित्रित है। अब बात करते हैं पुरुषों की। तो जयपुर शैली के चित्रों में पुरुष आकृतियाँ मध्यम कद की व भरे हुए शरीर चित्रित हैं। तो पुरुषों की आकृतियाँ भी बहुत ना तो लंबी हैं ना तो बहुत छोटी हैं, मध्यम कद की हैं और शरीर कैसा है, भरा हुआ है, ऐसा नहीं कि दुबला पतला है, तो भरा हुआ शरीर है, ऊंचा ललाट है, गोल चेहरा है, गोल नाक है, मोटे अधर हैं, होंठ मोटे हैं, मीनाकृत आंखें हैं, केश कंधों तक लटकते हुए हैं यानी बाल कंधों तक बनाए गए हैं, कनपटी के पास निकली हुई दाढ़ी है और मूछें लंबी हैं। फिर बात आती है हाशियों की। यहाँ पर जो हाशिए बने हैं वो कैसे हैं, तो जयपुर चित्रों में हाशियों में विविधता पाई जाती है, यानी हाशियों को अलग-अलग तरीके से दिखाया गया है। चित्रों के जो हाशिए हैं उनको बनाने में लाल रंग का उपयोग किया गया है, यानी प्रमुख रूप से हाशियों में लाल रंग का इस्तेमाल हुआ है जो काफ़ी चमकदार है।
इस पर कहीं-कहीं सुनहरे रंग से कलाकार का नाम व चित्र का शीर्षक भी अंकित है, यानी हाशियों पर जो चित्रकार का नाम है वो भी लिखा हुआ है, किसने किस चित्र को बनाया है, और जो चित्र का शीर्षक है यानी चित्र में जो दिखाया गया है वो क्या है, तो वो भी लिख दिया गया है। कुछ चित्रों में लाल सिंदूरी व पीले हाशियों पर काले रंग से चित्र से संबंधित दोहे भी लिखे हैं, चित्र से संबंधित दोहे भी लिखे गए हैं। फिर अगला पॉइंट है वस्त्र और आभूषण, यानी स्त्री और पुरुषों को क्या वेशभूषा दिखाई गई है पहने हुए। तो नारी आकृतियों को घाघरा चोली और पारदर्शी चुन्नी पहने हुए दिखाया गया है। जो नारी आकृतियां हैं वो घाघरा चोली पहने हैं और जो चुन्नी है वो कैसी है, पारदर्शी है यानी ट्रांसपेरेंट है। आभूषणों में टीका, टोटी, बाली, हार, हंसली, सतलड़ी, टेवटा, कंठा, बाजूबंद, चूड़ी, पायजेब और पैरों में जूतियां पहने भी दिखाया गया है। तो यहाँ पर जो भी आभूषण दिए हुए हैं, अगर आप इनके बारे में जानना चाहते हैं कि ये क्या होते हैं तो गूगल पर सर्च करके देखिएगा, सभी आ जाएंगे, ठीक है। फिर पुरुष आकृतियों को घेरदार चुन्नटी जामा, कमर पर पटका और सिर पर पगड़ी, नोकदार जूतियों के साथ ढीली मोरी के पायजामे, कानों में लोंग, बाली या बुंदा, ये आभूषण ही हैं, यानी कानों में लोंग ये भी एक आभूषण है, बाली और बुंदा ये पहने हुए पुरुषों को दिखाया गया है। गले में माला या कंठी है और हाथ और बाहों में कड़ा या भुजबंद है तथा कुछ पैरों में जो पुरुष आकृतियां हैं उनको पैरों में भी कुछ आभूषण पहने हुए दिखाया गया है, जैसे कि कड़े, पैरों में कड़े पहने भी दिखाया गया है। अगला पॉइंट है प्रकृति चित्रण, यानी यहाँ पर प्रकृति को किस रूप से दिखाया गया है। तो जयपुर के चित्रकारों ने चित्रों में प्रकृति का बखूबी अंकन किया है। नीले बादलों में सफ़ेद रुईदार बादल तैरते हुए बनाए गए हैं। बादल कैसे हैं, रुई के समान तैर रहे हैं और साथ ही ला, लालिमा लिए हुए बादल भी चित्रित हैं, यानी कि बादलों को यहाँ पर लालिमा लिए हुए यानी कि लाल रंग से भी कहीं कहीं पर दिखाया गया है। उद्यान में आम्र यानी आम, केला और पीपल, कदम इत्यादि के वृक्ष बनाए गए हैं। अगला पॉइंट आता है पशु पक्षी। तो जयपुर के कलाकारों ने शिकार के चित्रों व पशुओं की लड़ाइयों के चित्रों में पशुओं को बड़े ही स्वाभाविक और सरल ढंग से अंकित किया गया है। शेर, चीता, घोड़ा, हाथी, सुअर, भेड़, बकरी, ऊंट का समावेश चित्रों में विषयानुसार किया गया है, यानी जिस प्रकार का विषय है उसी अनुसार वहाँ पर जो जानवर है वो दिखाया गया है।
और पक्षियों में तोता हो गया, मोर, कौवा, सारस, बतख इत्यादि को बनाया गया है। और यहाँ पर भवन किस तरीके के बने हैं, भवन तथा स्थापत्य, तो पूर्व में जो भवन है वो Mughal स्थापत्य जैसे चित्रित हुए हैं, किंतु बाद में जयपुरी स्थापत्य को हूबहू चित्रों में उतारा जाने लगा। जयपुरी स्थापत्य यानी जयपुर में जो भवन बने हुए थे वही चित्रों में दिखाए गए हैं। और दालान में फूल, फलों की डालियाँ, सुराही, जाम इत्यादि का अंकन है। और जयपुर चित्रों में हरे रंग की प्रधानता दिखाई गई है, यानी चित्रों में अगर आप देखेंगे तो हरा रंग विशेष रूप से लगाया गया है। तो ये थी आपकी जयपुर शैली, महत्वपूर्ण है, प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है, इसलिए हर एक पॉइंट को अच्छे से समझते हुए फिर से आप पढ़ लीजिएगा। और कहीं पर कोई कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर उस चीज़ को डिस्कस भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस यहीं तक, और rajasthani shaili यहाँ पर पूर्णतया समाप्त होती है। और अगली क्लास में हम जो अगला टॉपिक है शायद Mughal शैली है, तो उसे हम स्टार्ट करेंगे। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद साथियों, जय हिंद।